वैसे तो दिन में सोना आमतौर पर आलस्य की निशानी मानी जाती है, लेकिन अब यह बात सामने आई है कि दिन में सोना आलस्य नहीं बल्कि अच्छे स्वास्थ्य की निशानी है। एक रिपोर्ट के मुताबिक दिन की झपकी सेहत के लिए काफी फायदेमंद होती है। झपकी लेने के बाद व्यक्ति की नींद अच्छे से खुल जाती है, उसे किसी तरह की परेशानी महसूस नहीं होती। हालांकि शराब पीने के बाद यह झपकी नींद में बदल सकती है, लेकिन दिन में छोटी-छोटी झपकियां लेना आपके स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद हो सकती हैं। अगर आप दिन में झपकी लेते हैं तो विशेषज्ञों के मुताबिक झपकी केवल आधे घंटे से ज्यादा की नहीं होनी चाहिए। तो आज के इस वीडियो में हम आपको दिन में झपकी लेने से मिलने वाले फायदे बताने वाले हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप सच्चे भारतीय हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जिस तरह पर्याप्त मात्रा में नींद लेना स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद होता है, उसी तरह दिन भर में कुछ मिनट की झपकी लेना भी सेहत के लिए फायदेमंद माना जाता है। दरअसल दिन भर में सिर्फ एक छोटी सी झपकी लेने से न सिर्फ आपको आराम मिलता है बल्कि आपको आंतरिक शक्ति बढ़ाने में भी काफी मदद मिलती है। तो आइए जानते हैं कि कुछ मिनटों की झपकी लेना सेहत के लिए किस तरह फायदेमंद हो सकता है। नंबर वन, स्मरण शक्ति को बढ़ाने में मददगार है झपकी। नियमित रूप से दिन में 20 से 30 मिनट की झपकी लेने से सीखे हुए तथ्य को याद रखना आसान हो जाता है, क्योंकि इससे दिमाग शांत रहता है और स्मरण शक्ति पर सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। जर्मन न्यूरोसाइकोलॉजिस्ट की एक टीम द्वारा किए गए अध्ययन में पाया गया है कि यदि कोई व्यक्ति नई जानकारी सीखने के बाद झपकी लेता है तो उस व्यक्ति की याद करने की संभावना पाँच गुना अधिक हो जाती है। नंबर टू, हृदय रोगों से बचे रहने के लिए कुछ मिनट की झपकी लें। तनाव एक घातक मानसिक विकार है क्योंकि यह रक्तचाप को बढ़ाता है, जो हृदय रोगों का कारण बन सकता है। इसीलिए अगर आपको लगता है कि आप तनाव से ग्रस्त हैं तो इसके प्रभाव को कम करने के लिए नियमित तौर पर कुछ मिनट की झपकी लेना एक अच्छा विचार साबित हो सकता है। शोधकर्ताओं का मानना है कि यह प्रक्रिया रक्तचाप को नियंत्रित करने के साथ साथ तनाव को धीरे धीरे कम करने में भी मदद कर सकती है। नंबर थ्री, स्वाभाविक रूप से थकान दूर करती है झपकी। जब भी लोग थकान महसूस करते हैं तो उनके हिसाब से एक कप कॉफी का सेवन उनकी थकान को कुछ ही मिनट में दूर कर सकता है। हालांकि कॉफी से ऐसा मुमकिन भी है, इसलिए उसे एनर्जी बूस्टर भी कहा जाता है। लेकिन कॉफी कैफीन युक्त होती है जिसका स्वास्थ्य पर नकारात्मक असर पड़ता है। इसीलिए जब भी आप थकान महसूस करें तो कॉफी की बजाय कुछ मिनट की झपकी ले लें। यकीन मानिए झपकी लेने से आप पर सकारात्मक रूप से प्रभाव पड़ेगा। नंबर फोर, एकाग्रता क्षमता को मजबूत करने में सहायक है झपकी। अगर आप अपने किसी काम पर ठीक से ध्यान नहीं दे पा रहे हैं तो इस स्थिति से छुटकारा पाने के लिए कुछ मिनट की झपकी लेना आपके लिए फायदेमंद हो सकता है। कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय बर्कले के एक अध्ययन में पाया गया है कि हम जितने घंटे जागते हैं हमारा दिमाग भी उतना ही सुस्त होता जाता है। इसीलिए अपनी एकाग्रता क्षमता को मजबूत करने के लिए रोजाना 20 से 30 मिनट की झपकी लेना आपके लिए बहुत फायदेमंद हो सकता है। ऐसा करने से आपको एकाग्रता क्षमता को मजबूत करने में बहुत मदद मिलेगी। तो दोस्तों ये थे छोटी छोटी झपकियां लेने से स्वास्थ्य को मिलने वाले फायदे। ये फायदे आपको कैसे लगे नीचे comment करके हमें जरूर बताना और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।